जय हिंद फ्रेंड, हम बात करने वाले हैं क्लास बारह में बहुविकल्पी क्वेश्चन पार्ट वन और एक कई पार्ट में हम लाएंगे, हो सकता है कि आप लोगों को कई पार्ट मिल जाएं, लेकिन उसमें सभी बहुविकल्पी क्वेश्चन जितने इंपॉर्टेंस रहते हैं सभी को हम लोग कवर करेंगे, ठीक ना। तो देखते हैं, सबसे पहले आप लोगों को बता देते हैं कि इसमें जितने क्वेश्चन हैं उसके अलावा भी हम बहुत सारी बातें करेंगे, उस पर आप लोग विशेष ध्यान देंगे, ठीक ना। सबसे पहले हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं, आप लोग थोड़ा सा ध्यान बनाए रखिएगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं, पहला क्वेश्चन हमारे सामने है, माधव विलास के लेखक हैं। तो माधव विलास के लेखक लल्लू लाल हैं, ठीक ना। माधव विलास के लेखक लल्लू लाल हैं। इनकी एक और रचना है प्रेम सागर, इनकी एक और रचना है प्रेम सागर और ये रचनाकार हैं लल्लू लाल माधव विलास के, ठीक ना। अगर हम लोग बात करें कि एक तरीके से जो है इनके रचना, ये जो माधव विलास है ये क्या है, तो ब्रज भाषा गद्य है, जबकि प्रेम सागर एक कहानी है। बात कर लेते हैं दूसरे क्वेश्चन की ओर। तो वर्ण रत्नाकर, वर्ण रत्नाकर के रचनाकार कौन है? तो वर्ण रत्नाकर के रचनाकार हैं ज्योतिश्वर ठाकुर, वर्ण रत्नाकर के रचनाकार हैं। हम लोग देखते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, और अगला क्वेश्चन है प्रे-, प्रेम सागर के रचनाकार। तो अभी हमने आप लोगों को बताया कि प्रेम सागर के रचनाकार यहाँ पे पंडित लल्लू लाल हैं, यानी कि इनके बारे में हमने बताया कि माधव विलास इनकी रचना है और प्रेम सागर यह एक क्या है, यह एक कहानी है, ठीक ना। आगे हम लोग बढ़ जाते हैं तो अगला क्वेश्चन है, खड़ी बोली गद्य के विकास का प्रारंभिक युग कौन सा है? खड़ी बोली गद्य के विकास का प्रारंभिक युग, तो यहाँ पे प्रारंभिक युग की अगर हम लोग बात करेंगे तो ये रहेगा यहाँ पे हमारा भारतेंदु युग। और भारतेंदु युग आप जानते हैं कि इसे अट्ठारह सौ अड़सठ से लेकर, ठीक ना, अट्ठारह सौ अड़सठ से लेकर उन्नीस सौ तक माना जाता है। इसे अट्ठारह सौ अड़सठ से उन्नीस सौ ईस्वी तक इसे माना जाता है। तो ये चीज़ आप ध्यान देंगे। हम लोग आगे बढ़ जाते हैं। अगर हम लोग कहें कि ये जो है आधुनिक काल कहते, इसे मतलब भारतेंदु युग कहते किसे हैं, तो आधुनिक काल के प्रथम चरण को ही हम लोग जानते हैं भारतेंदु युग के नाम से। आगे बढ़ जाते हैं तो अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित नामों में से कौन सा लेखक खड़ी बोली गद्य का प्रारंभिक लेखक है? तो यहाँ पे हमें याद रखना होगा कि खड़ी बोली गद्य के जो प्रारंभिक लेखक हैं वो राम प्रसाद निरंजनी हैं। और राम प्रसाद निरंजनी, आप लोगों को बता दें कि ये जो राम प्रसाद निरंजनी हैं, इनकी एक और रचना है भाषा योग वशिष्ठ, ठीक ना, इन्हीं की एक रचना है भाषा योग वशिष्ठ, आप याद रखेंगे राम प्रसाद निरंजनी की एक रचना है भाषा योग वशिष्ठ, ठीक। आगे हम लोग बढ़ जाते हैं तो आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने कि प्रारंभिक गद्य के, प्रारंभिक गद्य के, एक मिनट, प्रारंभिक गद्य लेखकों में से दो राजाओं में से, यानी कि दो जो है काफ़ी ज़्यादा मतलब प्रभावशाली लेखक हैं, उनमें से एक कौन है? तो उसमें हम लोग लिखेंगे कि ये आपका छठवां क्वेश्चन है, तो इसमें आपको लिखना है शिव प्रसाद सितारे हिंद को जो है दो राजाओं में से एक माना जाता है। भारतेंदु युग से, सातवां क्वेश्चन है कि भारतेंदु युग से पूर्व गद्य के लेखक हैं, तो कौन है? यहाँ पे आप लोगों को सुखलाल, यानी कि इनकी एक रचना है सुखलाल, इनकी एक रचना है। और आप देखेंगे तो मुंशी सदा सुखलाल, इनकी रचना सुखलाल है और इनका नाम है मुंशी सदा सुखलाल। यह खड़ी बोली गद्य की एक रचना है। आगे हम लोग बढ़ जाते हैं तो आगे देखते हैं आठवें क्वेश्चन की ओर। और आठवां क्वेश्चन है, दीप जले शंख बजे किस विधा की रचना है? तो दीप जले शंख बजे एक निबंध है और इसे लिखने वाले कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर हैं। कन्हैया कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर, इनका जीवन परिचय हमने इसी चैनल पे आप लोगों को दिया है, आप वहां से देख सकते हैं। और बहुत सारी उसमें ट्रिक और बहुत सारी रचनाएं हमने इनके बारे में बताया है, ठीक ना, कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर के बारे में। आगे हम लोग बढ़ जाते हैं और अगला क्वेश्चन है हमारे सामने नौवां क्वेश्चन। और यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि इस क्वेश्चन में क्या है कि हिंदी गद्य साहित्य के जनक माने जाते हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र। आइए हम देखते हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र के बारे में और भारतेंदु हरिश्चंद्र की कुछ रचनाओं को हम आपको बताते हैं। तो इनकी कुछ रचनाओं में है, पहली है इनकी अंधेर नगरी, ठीक है ना, एक अंधेर नगरी इनकी रचना है। सबको लिखने का प्रयास नहीं करते हैं, समय आपका ज़्यादा जाएगा, ठीक ना, ये पेन टैप से लिखते नहीं हम। तो इसमें अंधेर नगरी है, बता रहे हैं केवल उसको ध्यान दीजिएगा। एक जो है आपका अंधेर नगरी, ठीक, और दूसरी जो है अंधेर नगरी है क्या, तो ये नाटक विधा है। और फिर है सत्य हरिश्चंद्र, और वो भी नाटक विधा है। भारत दुर्दशा इन्हीं की रचना है और भारत दुर्दशा भी नाटक है। वैदेही हिंसा हिंसा ना भवती, वो भी इनकी रचना है, वो भी नाटक है। और फिर दिल्ली दरबार दर्पण, ये इनकी रचना है, लेकिन वो क्या है आपकी निबंध संग्रह है। हम बात करें तो इनकी एक रचना है मदालसा, जो कि निबंध संग्रह है। इनकी एक रचना है सुलोचना, वह भी निबंध संग्रह है। इनकी एक रचना है प्रेम तरंग, जो कि नाटक है। तो इतनी रचनाएं आपको भारतेंदु हरिश्चंद्र की याद रखना है। बाकी हम लोग आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन की ओर देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन हमारे सामने है दसवां क्वेश्चन कि कौन सा युग हिंदी गद्य के उत्कर्ष का सूर्योदय काल कहा जाता है? तो कौन सा युग रहेगा आप भी जानते हैं, भारतेंदु युग जो है ये सही ऑप्शन रहेगा। अगला क्वेश्चन है कि फोर्ट विलियम कॉलेज कहाँ स्थित है? तो मद्रास में फोर्ट विलियम कॉलेज मद्रास में स्थित है। हम लोग बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है अष्टयाम के रचयिता कौन है? तो अष्टयाम के रचयिता, ये क्वेश्चन आपका बारहवां है, तो अष्टयाम के रचयिता नाभादास हैं, ठीक ना। नाभादास अष्टयाम के रचयिता हैं और ये ब्रज भाषा गद्य में लिखा गया एक जो है इनकी रचना है। फिर है श्रृंगार रस मंडन। श्रृंगार रस मंडन के रचनाकार कौन है? तो श्रृंगार रस मंडन के रचनाकार गोसाई विट्ठल दास हैं। और इनकी बात करें अगर हम लोग, ये कौन सी रचना है, कौन सी विधा है, तो ब्रज भाषा गद्य की इनकी यह विधा है श्रृंगार रस मंडन। हम लोग आगे बढ़ जाते हैं तो अगला क्वेश्चन है, नाचिकेतोपाख्यान के रचनाकार कौन हैं? तो नाचिकेतोपाख्यान के रचनाकार की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे आ जाएगा हमारे सामने आंसर कि सदल मिश्र हैं, ठीक ना। सदल मिश्र नाचिकेतोपाख्यान के रचनाकार हैं और यह एक आख्यान है, ठीक ना। अगर विधा की बात करें तो यह एक आख्यान है। आगे हम लोग देखते हैं सुख सागर किसकी रचना है? तो सुख सागर किसकी रचना है? तो सुख सागर जो है आपकी है मुंशी सदा सुखलाल की। अभी हमने ऊपर इनके बारे में चर्चा किया, तो मुंशी सदा सुखलाल की रचना है सुख सागर, ठीक ना। और एक खड़ी बोली गद्य की एक रचना है। हम लोग आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं एक क्वेश्चन है, राधा कृष्ण दास लेखक थे, किस युग के लेखक थे? तो भारतेंदु युग के लेखक थे राधा कृष्ण दास। लेखक जो थे वे किस युग के? भारतेंदु युग के लेखक थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सौ अजान एक सुजान के लेखक हैं। सौ अजान एक सुजान के लेखक कौन है? तो बाल कृष्ण भट्ट हैं। सौ अजान एक सुजान के लेखक बाल कृष्ण भट्ट हैं, ठीक ना। बाल कृष्ण भट्ट सौ अजान एक सुजान के लेखक हैं। ये कुछ क्वेश्चन है, कम से कम समय में हम लोग ऐसे ही कवर करेंगे। बाकी अभी आपके सामने बहुत सारे क्वेश्चन पड़े हुए हैं, लेकिन जो है इसको हम अलग-अलग पार्ट में ताकि छोटे-छोटे वीडियो के रूप में आपके सामने रख सकें, ताकि आप लोगों को भी कोई अभी कम समय बचा हुआ है तो उसी के अनुसार चलते फिरते आप इन क्वेश्चन को देखते रहें, ठीक ना। तो अभी हम लोग सत्रह क्वेश्चन देख चुके हैं, फिर अगले पेज से हम लोग देखेंगे आगे, ठीक ना। तो thanks, take care, bye bye.